गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? Welcome online studies for Pragya school senior secondary school Bhandwa. हम रीजनिंग पढ़ रहे हैं जिसका सेकंड लेक्चर है आज, और फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको Alphabet टेस्ट के बारे में बताया था। तो अभी तक हमने Alphabet टेस्ट में Alphabet की नंबरिंग याद करने का ट्रिक्स बताई थी। यदि आपको याद है तो मेरे साथ बताइए, ये क्या है? फोर। एफ, एफ कितना है? सिक्स। एफ फिक्स सिक्स। जी कितना था? सेवन। एम कितना है? थर्टीन फर्स्ट हाफ में। क्यू क्वीन सेवनटीन। एस कितना? नाइनटीन। और वाई कितना? इजोटी फाइव ट्वेंटी फाइव। यू युवा ट्वेंटी वन में। W for wife twenty three. J for ten जो कि इजोटी में था। के ग्यारहवां अक्षर, याद है ना ये सब? लंच कितने बजे? बारह बजे। ओके, ये सारी बातें हमने आपको एक ट्रिक से याद कराई थी। ठीक है, एक बार फिर से देखो। एफ फिक्स सिक्स, जी सेवन जो सेवन की तरह लिखा जा रहा है, एच हाउस का दरवाजे की तरफ इसको देखें। I know, मैं जानता हूँ, I know, I know, ठीक है, I know, तो नाइन हो गया ये। एन जो सेकंड हाफ का फर्स्ट है जो कि फोर्टीन नंबर पे, ठीक है भाई, ये जो टी में ओ फिफ्टीन पे आ गया था। पी फोर पूजा, पूजा लड़की सोलह सोमवार। आर जो कि राजा था रानी के बाद। एस क्या था? सन उन्नीस सन। T twenty, T twenty, X nothing twenty four, V विवाह बाईस में, जेड लास्ट ट्वेंटी सिक्स। ठीक है भाई, तो ये तो पांच बिल्कुल आसान है, सबको याद है भी, कोई विशेष बात नहीं है। तो ये एच एट हो गया था आपका। ठीक है भाई, इस तरह से हमने नंबरिंग आपको कराई थी। और किसने नहीं देखी है तो एक बार इसकी ट्रिक आप ज़रूर देखें, काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आपके पास। तो फटाक से आप बताएं, मैं इनको थोड़ा छुपा लेता हूँ। बताइए पी कितने नंबर पे? पी पूजा गर्ल्स सिक्सटीन सोमवार। एस, एस सन नाइनटीन राजा के बाद। ठीक है भाई, के कितना? ग्यारहवां अक्षर। ठीक है भाई, एक्स ट्वेंटी फोर। ठीक है भाई, वाई क्या? जो T last twenty five. I know, I know मैं जानता हूँ, है ना। ई, ई जो टी का फर्स्ट जो कि फाइव नंबर पे आएगा।
ठीक है, याद आई सब। आर, आर राजा, एटीन, सेवनटीन के बाद सेवनटीन रानी क्वीन, ठीक है, ये याद है आपको? ओके चलो ठीक है। <clears throat> यदि आपको नंबरिंग याद है तो इस पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, देख बा, एक बार देखिए आप। जैसे मैं एक एग्जांपल लिखता हूँ आपके पास, आपके सामने देखिए, बी, बी के बाद डी, डी, फिर एफ, फिर आई, फिर एल, पी, और यहाँ पे आपको क्वेश्चन मार्क मिलता है। ठीक है, तो अब आपको क्वेश्चन मार्क में बताना क्या आएगा। यदि आपको नंबरिंग याद है अल्फ़ाबेट की तो बहुत आसानी से आप इसको कर पाएंगे। देखिए ये क्या है, टू, ये कितना फोर, अब fix six, I no, L lunch जो कि हम बारह बजे करते हैं, पी फॉर पूजा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको नंबरों का थोड़ा सा देखना पड़ेगा यहाँ पे क्या हो रहा है। देखिए हमने टू और फोर में देखा कि प्लस टू हो रहा है, ठीक है, फिर फोर और सिक्स में देखा यहाँ पे भी प्लस टू हो रहा है, यहाँ पे हमने देखा क्या आएगा प्लस थ्री, यहाँ पे देखा तो क्या है प्लस थ्री, यहाँ पे क्या हो रहा है प्लस फोर, तो ऑब्वियसली आगे क्या आएगा plus four, six plus four ten, जो कि क्या आएगा जे। ठीक है, कर, कर पाएंगे आप इसको? ठीक है, चलो एक और लिखता हूं मैं, A Z G T M N, फिर यहाँ पे मैं क्वेश्चन मार्क देता हूं आपको, फिर वाई बी। ओके चलो <clears throat> नंबरिंग करते हैं। यदि आपको नंबरिंग अच्छे से याद है तो आप बहुत जल्दी कर पाएंगे क्वेश्चनों को। ये वन, ये ट्वेंटी सिक्स, ये G seven T twenty, okay, ये फर्स्ट हाफ, ये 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 सेकंड लास्ट फर्स्ट हाफ का, और ये सेकंड हाफ का फर्स्ट है, तो ये थर्टीन और ये फोर्टीन, ये क्या है ट्वेंटी फाइव और ये क्या है टू। तो देखिए <clears throat> यहाँ पे आपको मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, देखिए जे एच एस एच और, और मैं दूं आपको एस के, और फिर एक ऑप्शन मैं आपको देता हूं जे क्यू। तो देखिए पहले तो हमने एक बात देखी कि यहाँ पे जो सम है वो ट्वेंटी सेवन आ रहा है सबका, ट्वेंटी सेवन। तो क्यों ना हम ये इसमें करके देखें। तो देखिए हम्म, ये है जे टेन एच एट, तो ये तो वैसे ही क्रॉस है।
S nineteen H eight, हाँ ये हो सकता है भाई, ये ऑप्शन हमारा हो सकता है नाइनटीन और ये क्या इलेवन, ये नहीं हो सकता। फिर हमारा आता है जे, जे जो कि टेन और क्यू आपका सेवनटीन, ये भी हो सकता है। अब दो ऑप्शन फिर से बच गए, अब हम क्या करें, ठीक है। तो यदि इनमें से एक ही होता ऐसा तो हम फटाक से बिना देखे इसको कर सकते थे, लेकिन अभी हमारे पास दो ऑप्शन हैं। तो देखिए अब थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा इन नंबरों में क्या हो रहा है। देखिए वन और सेवन मतलब प्लस सिक्स यहाँ पे हुआ है, और इसी तरह से यहाँ पे हमने देखा तो भी प्लस सिक्स हो रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे भी प्लस सिक्स होना है, ठीक है। तो, अ, थर्टीन प्लस सिक्स नाइनटीन जो कि क्या आता है आपका एस से, तो एस से कौन से वाला पेयर बन रहा था आपका ये वाला, तो क्या रहेगा आपका एस एच, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद मैंने आपको थोड़ा सा बताया था कि, अ, <clears throat> क्या बताया था मैंने आपको भाई, अ, जैसे लेफ्ट राइट का जो रूल मैंने आपको बताया था कि भाई, अ, अल्फ़ाबेट में इतने नंबर से, अ, लेफ्ट में के राइट में उस, उस नंबर पे कौन सा, अ, लेटर रहेगा, इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपको कराए थे, ठीक है। देखिए वो क्वेश्चन हम कैसे कर पाएंगे। देखिए मैंने आपको बताया था कि यदि, यदि चलो मैं इससे पहले थोड़े से एक दो एग्जाम्पल लिखता हूँ, आपको और क्लियर हो जाएगा। वैसे मैंने कराए थे पहले भी, लेकिन फिर से देख लो। Which letter, which letter, which letter will be, will be the sixth, sixth to the eleventh, eleventh letter from, from the right, from the right end of the alphabet, alphabet, ठीक है। एक एग्जांपल और लिख लेते हैं। सपोज if, uh, चलो एक और लिख लेते हैं। If the alphabet, if the alphabet are alphabet, uh, series is written in, in Reverse, reverse order, reverse order, then which of the following, which of the following, which of the following will be, will be seventh letter to the left of, left of eighth, eighth from eighth letter from your right. ठीक है, देखिए दो एग्जाम्पल देखते हैं पहले। <clears throat> मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जब भी राइट राइट या लेफ्ट लेफ्ट दोनों एक साथ आते हैं तो आपको माइनस कर लेना है बड़े वाले नंबर में से छोटे वाला। ठीक है, भाई लेफ्ट का बड़ा है, जैसे सेवन्थ आ गया, एक राइट से एटीन्थ आ गया, तो एटीन में से सेवन माइनस कर लेंगे। ठीक है, या फिर अपोजिट आते हैं, राइट लेफ्ट या लेफ्ट राइट, तब आपको प्लस कर लेना है। ये, ये तो आपको माइनस करना था और ये आपको क्या करना है, प्लस करना है। ठीक है, राइट राइट या लेफ्ट लेफ्ट आता है तो आपको माइनस करना है और अपोजिट आते हैं तो आपको प्लस करना है। और एक चीज विशेष आपको देखनी है कि फ्रॉम, फ्रॉम के बाद कहाँ से कह रहा है, फ्रॉम the right, यहाँ पे भी फ्रॉम your right से कह रहा है। तो लास्ट में जो बचेगा वो आपको उसी पीछे से देखना है या आगे से देखना है। हमने बताया था ना कि इधर से आपका लेफ्ट साइड होता है और इधर से आपका राइट साइड होती है। ठीक है, तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। अब देखिए इस क्वेश्चन की बात करें हम, which letter will be the seventh to seven to the eleventh letter from right end of you of the alphabet. देखो सिक्स्थ किसमें है, sixth to the eleventh letter from right end. अच्छा इसमें थोड़ी सी गड़बड़ रहेगी। सिक्स्थ के बाद हम सिक्स टू the left, To the eleventh letter from your right. ठीक है, एक लेफ्ट या राइट मिलेगा दोनों, तो जब भी सिक्स्थ की बात कर रहा है, इलेवेंथ की बात कर रहा है, उसके आगे लेफ्ट से बताएगा, राइट से कुछ तो उसको बताना पड़ेगा। तो देखिए ये सिक्स्थ है लेफ्ट में और ये इलेवेंथ है राइट में। तो मैंने आपको बताया कि अपोजिट है, एक लेफ्ट से आया है एक राइट से आया है, तो हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे। तो इलेवन प्लस सेवन, ठीक है, इलेवन प्लस सिक्स्थ बताया ना, सिक्स्थ ये, ठीक है, सिक्स्थ है, तो ये हो गया सेवनटीन। अब देखिए फ्रॉम, अब मैंने बताया ना फ्रॉम द राइट एंड, अब राइट एंड से सेवनटीन नंबर पे क्या आएगा, राइट एंड से सेवनटीन नंबर पे। अब मैंने राइट एंड के लिए बता रखा है, या तो आप याद रखो जो लेटर राइट से सेवनटीन पे है वो लेफ्ट से कितने पे होगा, मतलब सम करके देख लो ट्वेंटी सेवन क्या जोड़ने से आ रहा है, क्या ऐड करें हम कि ट्वेंटी सेवन, तो इसका मतलब यहाँ पे टेन जोड़ने से, तो वो लेफ्ट से हमें पता, क्योंकि हमने याद तो लेफ्ट से कर रखे हैं ना, पीछे से सत्रहवां, सेवनटीन नंबर हमें ना भी याद हो लेकिन आगे से तो हमें याद है, तो पीछे से आपको पता लग जाएगा कि पीछे कौन से नंबर से है, तो आपको उसको ट्वेंटी सेवन में माइनस कर लिया करो। तो ट्वेंटी सेवन माइनस सेवनटीन कितना बच जाएगा, टेन। तो लेफ्ट साइड से दसवां क्या होता है आपका, सॉरी क्या आ जाएगा, जे, ये जुट्टी वाला जे आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। देखिए ये लेफ्ट था, ये राइट था, लेफ्ट राइट दो अपोजिट, तो इसका मतलब हमने ऐड किया, ऐड किया तो इलेवन और सिक्स सेवनटीन। अब देखिए ये तो आया राइट एंड, राइट साइड से सेवनटीन नंबर, हमें याद तो आगे से है ना, तो उसको ट्वेंटी सेवन में से कम कर लिया तो आया टेन, जो कि लेफ्ट से दसवें नंबर पे हमें अच्छे से पता है इजोटी का सेकंड दसवें नंबर का, जो कि जे होता है। अब देखिए यही बात इसके ऊपर फॉलो करें हम। देखिए क्या है, if the alphabets series is written in reverse order, पहले ही उसको उल्टा लिख दिया गया, पहले से ही उसको उल्टा लिख दिया गया। Which of the following will be the seventh letter to the left of eighteenth letter from your right. फिर भी इसमें लेफ्ट और राइट आ गया, इसमें भी ऐड करना पड़ेगा आपको। एक कौन से नंबर का है, seventh to the left of eighth letter from, तो एक सेवन और एक एट, दोनों को हमने ऐड किया तो फिफ्टीन आया।
इसने बताया from your right, from your right. अब देखिए Alphabet को तो रिवर्स में लिख रखा है, इसका मतलब ये देखिए जेड वाई इस तरह से, और लास्ट में क्या आया हुआ है ए। अब राइट में कह रहा है तो राइट में तो ए हो गया, इसका मतलब लेफ्ट से हमें पत-, पता करना जो भाई ए बी सी डी इस तरह से 15 नंबर पे क्या आएगा, तो इसका मतलब ये तो आगे से ही हो गया। तो 15 नंबर पे क्या होता है आपका ओ, ठीक है, ये तो क्या हो गया आपका ओ, ठीक है। ये आप इस तरह से आपको करना था। देखिए और देखिए स्टूडेंट्स अगला जो क्वेश्चन है उसमें मैंने रिटर्न वर्क पहले ही कर लिया है ताकि इसमें टाइम जो है कंज्यूम होता है ज़्यादा। तो देखिए अगली जो, अ, प्रॉब्लम्स Alphabet टेस्ट में जो आती है वो इस तरह की आती है, लेटर वर्ड प्रॉब्लम्स, ठीक है, लेटर वर्ड प्रॉब्लम्स। देखिए किस तरह के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। देखिए एक क्वेश्चन है, how many pairs of letters, how many pairs of letter in the word dabble, D A double B L E, dabble, have as many letter between them as in English alphabet series. जो Alphabet सीरीज में भी उतना ही डिफरेंस होता है जितना कि यहाँ पे ये वर्ड दे रखा है इसमें है। देखिए क्वेश्चन को समझिए आप, यहाँ पे इसने दे रखा है डेबल, ठीक है, D A double B L E, ठीक है। देखिए आप यहाँ से लग जाओ और, और Alphabet को देखो, बी डी के बाद क्या आता है ई, यहाँ पे ए आया हुआ है तो ये नहीं हुआ, D E F G H I नहीं हुआ। फिर इस अगले को पकड़ो तो ए के बाद बी आता है, Alphabet में तो ए के बाद बी आता है ना, तो एक हो गया, एक पेयर बन गया ना ए और बी का, ठीक है। फिर इसके बाद और आगे देखो ए बी, एक तो पेयर बन ही गया, फिर सी, फिर डी और फिर ई। इस ए ने एक पेयर ये भी तो बना लिया ना, देखो A B C D E, A और ई के बीच में तीन होते हैं, देखो ए और ई, इसमें तीन ही होते हैं ना, तो यहाँ पे भी तो तीन ही आए हुए हैं, तो इसका मतलब एक पेयर, देखो पहला पेयर तो क्या बना था आपका ए बी का, दूसरा पेयर हमने क्या बना दिया ए और ई, क्योंकि ए और बी के बीच में तो कोई गै-, कोई आता, ना तो Alphabet में आता ना, ना यहाँ पे आया हुआ है, इसका मतलब एक पेयर तो हो गया ये। और ए और ई हो गया एक पेयर, क्योंकि ए और ई में Alphabet में भी तीन ही आते हैं बीच में और इधर भी तीन ही आए हुए हैं। ओके, दूसरा पेयर ये बन गया। अब देखिए एक को हमने देख लिया, अब बी का नंबर है तो बी के बाद C D E, B C D E, B और ई, देखो बी और ई के बीच में कितने हैं दो, यहाँ पे भी बी और इस ई के बीच में देखो कितने हैं दो ही हैं, तो कितना एक पेयर ये हो गया बी और ई का, ठीक है।
फिर अगले बी का नंबर आया तो बी सी डी नहीं बना। फिर आपने लिया एल, एल के बाद क्या आएगा? एम, इधर से तो पूरे हो गए। अब आपको बैक साइड से भी देखना है, ठीक है। E F G H I J नहीं है। फिर L M N O P नहीं है। फिर बी सी डी ई नहीं है। फिर इसका नाम बी सी डी, एक पेयर ये बन गया ना, किसका? बी और डी का। क्या बन गया भाई? बी और डी का। तो देखिए आगे से और पीछे से भी आपको वो चेक करने हैं कि कितने ऐसे पेयर हैं जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट में भी उनमें उतना ही गैप होता है जितना कि इस वर्ड में है, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन मैं और लिखूँ, आपको काउंट करना है। मैं लिखता हूँ carrot, C A double R O T, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये। <clears throat> देखिए यहाँ से लगे C D E F G H, नहीं आया एक भी। फिर A B C D E, एक भी नहीं आया। आर एस टी यू नहीं आया। फिर इस आर से आर एस टी, एक तो आ गया आर एस टी। देखिए आर और टी, यहाँ पे भी आर और टी, इधर भी आर और टी के बीच में एक ही लेटर है, इधर भी एक ही लेटर है, तो आर और टी एक पेयर तो ये हो गया। फिर ओ के बाद क्या आता है? पी, तो यहाँ पे तो है नहीं, आई के बाद टी के बाद कुछ है ही नहीं आगे, तो बैक साइड से लग जाओ अब। टी, टी के बाद क्या आएगा? U V W X Y. फिर ओ के बाद, ओ के बाद क्या आएगा? पी क्यू आर एस नहीं आया। फिर आर एस टी यू नहीं आया। फिर आर एस टी, फिर ए बी, तो एक ही पेयर बना। कितना आंसर है इसका? वन, ठीक है। आप, आप देखना चाहो तो और कोई, जैसे हम, मैं आपको लिख के देता हूँ, P A R I para D I S E, paradise. एक तो ये देख, देखो आप करके, और एक आप देख लो दूसरा होरिजन, ठीक है, कुछ भी, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इसको देखना अच्छे से। इसके बाद देखिए अगली टाइप क्या आती है, word formation by unscrambling letters. Unscrambling होते हैं भाई जो उल्टे सीधे अरेंज हो, मतलब उनका पैटर्न सही ना हो, उनसे कोई एक मीनिंगफुल वर्ड आपको बनाना है। देखिए इसने क्वेश्चन ऐसे दिया है, कुछ लेटर लिख रखे हैं और वी को वन दिया है, ए को टू, एच को थ्री और वाई, वाई को फोर, ई को फाइव। कहता है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही बैठेगा ताकि इसका एक मीनिंगफुल वर्ड बन जाएगा, ठीक है। तो देखिए या तो हम क्या करें, इनको अरेंज कर लें, या फिर इनसे खुद ही एक वर्ड बनाने की कोशिश करें। देखो V A H Y E, तो कुछ सोचें कि क्या बन सकता है इन पांच लेटर से, कुछ ऐसा मीनिंगफुल बन सकता है। तो चलो दिमाग में नहीं भी आता, ऑप्शन तो है अपने पास, तो हम क्या करें, देखिए two A three H four Y E और वी, कुछ नहीं बना। फिर थ्री एच टू ए, फिर ई, फिर वन के ऊपर वी और फोर के ऊपर Y, H E A E V Y, ठीक है। तो क्या बन गया आपका ये हैवी, ठीक है, हैवी तो मीनिंगफुल बन गया ना, तो आगे आपको अब देखने की जरूरत नहीं है। समझ में आ गया भाई, इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ ले जाते हैं। अच्छा, अब कोई वर्ड दे देता है, अगला जो है word formation using letters of a given word. एक वर्ड देके और फिर आपसे पूछा जाएगा कि इनसे एक मीनिंगफुल वर्ड आप बनाइए। जैसे आ, <clears throat> कह दे कि find a meaningful word from the word contract starting with a, starting with a, a को हम क्या मान लें, फर्स्ट मान लें, ए को फर्स्ट पे, and second, fourth and fifth and the sixth letter of the word. देखिए ये फर्स्ट पे, ये सेकंड पे, ये थर्ड पे, ये फोर्थ पे, ये फिफ्थ पे, ये सिक्स्थ पे, सेवन्थ पे और एट्थ पे। तो सेकंड, फोर्थ और sixth, second, fourth, fifth and sixth, fifth, देखिए सेकंड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ, क्या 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 बना आपके पास, O T, O T R और ए और क्या आया, सी। तो ए के लिए तो इसने कह दिया कि स्टार्टिंग के ऊपर आप क्या रखेंगे, ए। अब बचा ओ टी आर सी, तो इससे हम क्या बना सकते हैं, देखिए ए ओ टी आर सी, कुछ नहीं, तो ए सी टी ओ आर, ठीक है। देखिए भाई थोड़ा सा सोचना तो पड़ेगा ही आपको, इस तरह से आपको ये अरेंज करके एक मीनिंगफुल वर्ड आपको बनाना था, तो एक्टर, ठीक है भाई, अभिनेता इसका बन गया है। अब देखिए कुछ क्वेश्चन इस प्रकार से पूछता है कि कहता है कि इस वर्ड के लेटर को यूज करते हुए कौन सा इनमें से नहीं बन सकता। जैसे ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन है M E T E R metre, दूसरा है आपके पास P E T E R, और अगला है आपका Tenter, T N T E R. इसके बाद एक आता है डी ऑप्शन में T E S T E R, ठीक है। ऊपरी तौर से देखें तो ये लगभग बन रहा है कि इसी में से हैं। देखिए एम कैसे चेक करें, हम देख लें, इसमें है एम, ई बी है, टी बी है, ई बी है, दो बार ई है और आर बी है, ठीक है। तो ये तो बन सकता है। Peter, P E T E R, तो P E T E R बन गया। Tenter, T E N T E R बन गया। टी लास्ट है T E S T E R, देखिए टी टी है, ई है, एस नहीं है कहीं भी, इसमें लिख रखा है टेस्टर, तो क्या हो जाएगा आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से ये करने थे। तो कुछ एक और होते हैं इसमें, एक दो लेक्चर और बनेंगे।